नमस्कार दोस्तों, तो हम यूपीपीसीएस में आए हुए पर्यावरण के प्रश्नों का अवलोकन और विश्लेषण कर रहे थे। 2012 से लेकर के 2018 तक सभी प्रश्नों को हमने देख लिया है। इस वीडियो में 2019 के सारे प्रश्न हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है, इकोसिस्टम के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सत्य है? तो उत्पादक प्राथमिक उपभोक्ता से ज़्यादा हैं पारिस्थितिकी तंत्र में यानी इकोसिस्टम में, इसलिए विकल्प सी इसका सही आंसर हो जाएगा, उत्पादक प्राथमिक उपभोक्ता से अधिक हैं। अच्छा, इकोसिस्टम की जब बात कर रहे हैं तो हमें याद आना चाहिए कि इस शब्द को सबसे पहले किसने प्रयोग किया था? 1936 में एजी टांसले ने प्रयोग किया गया था। उसी तरीके से हमने पढ़ा था कि बायोडाइवर्सिटी का शब्द का प्रयोग, फिर जैव विविधता शब्द का प्रयोग, हॉट स्पॉट शब्द का प्रयोग, तो आपको याद आ ही रहा होगा। चलिए मैं बोल देता हूँ। हॉट स्पॉट शब्द का प्रयोग 1988 में किया गया था नॉर्मन मायर्स के द्वारा। इससे तीन वर्ष पूर्व उन्नीस सौ पचासी में जैव विविधता शब्द का प्रयोग किया गया था डब्ल्यू जी रोजन द्वारा, और बायोस्फीयर रिजर्व शब्द का प्रयोग एडवर्ड सुएस द्वारा किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें वही लिखा हुआ है कि हरे पेड़ पौधे या शैवाल जो होते हैं वो प्रकाश की उपस्थिति में स्वयं अपना भोजन बना लेते हैं और यही उत्पादक कहलाते हैं, ये स्वपोषी कहलाते हैं, तो जिनकी संख्या प्राथमिक उपभोक्ता से ज़्यादा है। बस यही बात है इसमें। नेक्स्ट देखते हैं, सुपोषण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? और मैं बता दूं ये क्वेश्चन रिपीटेड है, पहले भी आ चुका है ये। तो पहला कथन है, यह जल निकाय के पोषक तत्व संवर्धन की घटना है, तो बिल्कुल सही है, पोषक तत्व बढ़ जाता है जल निकाय में। दूसरा, यह जल में घुलित ऑक्सीजन को कम करता है, तो जब पोषक तत्व बढ़ जाते हैं तो जीवों की संख्या बढ़ती है और ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, क्योंकि उनके रिक्वायरमेंट पूरे होते हैं। तो विकल्प सी एक और दो दोनों सही हो गया। नेक्स्ट, मानव गतिविधियों से परिवर्तित पर्यावरण कहलाता है। तो जो पर्यावरण, मतलब पर्यावरण अगर मानव की गतिविधियों के द्वारा परिवर्तित हो रहा है उसको बोल देंगे एंथ्रोपोजेनिक पर्यावरण। फिर से बोलता हूँ, एंथ्रोपोजेनिक पर्यावरण बोलते हैं मानव गतिविधियों से परिवर्तित पर्यावरण को। तो ये नया क्वेश्चन है, विकल्प बी इसका सही आंसर है। तो थोड़ा सा देख लेते हैं इसकी व्याख्या में। मानव गतिविधियों जैसे तीव्र नगरीकरण, औद्योगिक क्रांति, प्राकृतिक संसाधनों के अंधाधुंध दोहन के परिणाम स्वरूप पर्यावरण में होने वाले परिवर्तन अथवा मनुष्यों द्वारा उत्पन्न प्रदूषण को एंथ्रोपोजेनिक पर्यावरण या प्रदूषण कहते हैं। तो ये इसकी कौन मतलब परिभाषा थी। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो जो कथन सही है पहले उसको पढ़ लेते हैं। उष्णकटिबंधीय शीतोष्ण क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक जातियों को आश्रय देते हैं, तो बिल्कुल सही है, शीतोष्ण क्षेत्र की अपेक्षा अधिक जाति उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में रहते हैं। दूसरा सही कथन, विशालतम जैव विविधता अमेजनी वर्षा वनों में पाई जाती है, यह भी सही है। नेक्स्ट, जाति विविधता शीतोष्ण क्षेत्रों से ध्रुवों की ओर घटती है, तो यह भी सही है। ध्रुव शीतोष्ण से ध्रुवों की ओर घटती है या फिर विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर घटती है, दोनों लाइन सही होगा। अच्छा, पहला वाला कथन क्यों गलत हो गया थोड़ा देख लेते हैं। भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाति विविधता में वृद्धि होती है, जी नहीं, कमी होती है, तो इसलिए पहला कथन गलत हो गया। अच्छा, जैव विविधता से जाति विविधता यानी जैव विविधता से याद आया, इस शब्द का प्रयोग आपको याद आ ही रहा होगा, डब्ल्यू जी रोजन ने उन्नीस सौ पचासी में किया है और इसके तीन साल बाद हॉट स्पॉट शब्द का प्रयोग किसने किया था, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का प्रसिद्ध उदाहरण है? तो ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। वायु प्रदूषण का सबसे प्रसिद्ध जैविक उदाहरण लाइकेंस है और लाइकेंस के बारे में हमने पढ़ा था, इसके शरीर का निर्माण शैवाल और कवक से होता है और ये सिम्बायोसिस यानी सहजीविता का एक उदाहरण है। नेक्स्ट, गैस जो धान के खेत से उत्सर्जित होती है तथा भूमि के तापमान में वृद्धि करती है वह है तो मीथेन। मीथेन धान के खेत से उत्सर्जित होती है और भूमि के तापमान को बढ़ाती है। मीथेन को सी एच फोर बोलते हैं और ग्रीन हाउस इफेक्ट में इसका योगदान होता है। नेक्स्ट, अच्छा मीथेन के बारे में कुछ लिखा हुआ है। मीथेन गैस बाढ़ग्रस्त धान के खेतों में तथा कक्ष क्षेत्रों में मिथेनोजन जीवाणुओं द्वारा अनॉक्सिक क्रिया के फलस्वरूप उत्सर्जित, ये सब याद रखने की आवश्यकता नहीं, बस ऊपर वाला इफेक्ट महत्वपूर्ण था। और 20% तक योगदान देता है मीथेन गैस वैश्विक तापन को बढ़ाने में। नेक्स्ट, निम्नलिखित घटनाओं को उनके प्रारंभ के कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूटों में से सही उत्तर चुनिए। तो कालानुक्रम में तभी करेंगे जब डेट हमें याद रहेगा। तो हमें पता है कि प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में स्टार्ट हुआ है, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। प्रोजेक्ट जो एलिफेंट है यानी कि प्रोजेक्ट हाथी, ये 1992 में शुरू हुआ है और वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में आया, जैव विविधता अधिनियम 2002 में बना है। तो इस दृष्टि से सबसे पहले जो हो जाएगा उन्नीस सौ बहत्तर वाला हो जाएगा वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, और दूसरा जो हो जाएगा प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर वाला, और तीसरा जो हो जाएगा वो चौथा नंबर प्रोजेक्ट हाथी और जैव विविधता अधिनियम सबसे लास्ट में। तो इस दृष्टि से ये बी नंबर जो है ये सही हो गया। अच्छा, टाइगर रिजर्व की जब बात आ रही है तो टाइगर, टाइगर रिजर्व की संख्या अब कितनी हो गई है? वैसे हम लोग जानते थे पचास है, लेकिन अब दो बढ़ गया है। इक्यावन नंबर का यानी कि फिफ्टी फर्स्ट जो है वो श्री विल्लीपुथूर मेगामलाई नाम से टाइगर रिजर्व है तमिलनाडु में, और बावनवा यानी कि फिफ्टी सेकेंड जो टाइगर रिजर्व भारत का बना वो रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य कर अभ्यारण्य टाइगर रिजर्व है, ये राजस्थान में है। तो रामधर विषधारी बावनवा है लास्ट नंबर का। अच्छा, इसमें क्या लिखा हुआ है? कुछ खास नहीं है, इसको छोड़ते हैं। क्या खास है? कुछ नहीं, आगे देखते हैं। अच्छा, इसको देख लेते हैं थोड़ा सा कानून वाला बात, जो वन जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर का, इसमें एक दो फैक्ट मिलेगा, थोड़ा सा समय लगेगा, देखते हैं। इस कानून में राज्य वन्यजीव सलाहकार बोर्ड, वन्य जीव से समृद्ध अभ्यारण्यों एवं नेशनल पार्कों की स्थापना का प्रावधान है तथा कानून के उल्लंघन पर कानूनी सजा का प्रावधान है। इस अधिनियम की छह श्रेणियां हैं, मतलब कि जो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर उसमें छह श्रेणी, श्रेणियां हैं। अनुसूची एक और अनुसूची दो जो है उसमें क्या होता है, उसमें पूर्णतः प्रतिबंधित, मतलब जीवों के नुकसान पहुंचाना पूर्णतः प्रतिबंधित होता है, और अगर उल्लंघन किया जाता है, मतलब जीवों को नुकसान पहुंचाया जाता है, तब कठोर सजा दिया जाएगा। वैसे जीव जो अनुसूची एक और दो में शामिल हैं, मतलब उनके नाम दर्ज हैं। तीसरी और चौथी अनुसूची जो है वो क्या है, वे वे जीव भी संरक्षित है, परंतु इन्हें हानि पहुंचाने पर तुलनात्मक रूप से कम सजा मिलती है। और पांचवा जो है वो ऐसे जीव जीवों के नाम अनुसूची पाँच में शामिल होते हैं जिनका शिकार किया जा सकता है। और छठा जो है वो पौधों के कृषिगत उपयोग एवं वाणिज्यीकरण पर प्रतिबंध लगाया गया है, जो छठे अनुसूची में है। और इसी अनुसूची के तहत ही अधिकारियों को शिकार के संबंध में अपराध निर्धारित कर सजा देने और जुर्माना लगाने की शक्ति दी गई है। तो ये ऐसे पूछ पूछ सकता है क्वेश्चन कि अपराध निर्धारित करने का जो या सजा देने का, जुर्माना लगाने का जो शक्ति अधिकारियों को, ये वन्य जीव पर्यावरण संरक्षण अधिनियम की कौन सी अनुसूची में है? तो छठी अनुसूची में है। नेक्स्ट, ये वही सब सारी बातें हैं। पर्यावरणीय कुजनेट्स वक्र पर्यावरणीय क्षति एवं प्रति व्यक्ति जीडीपी के मध्य संबंध दर्शाता है। इस पर्यावरणीय कुजनेट्स वक्र का आकार किस प्रकार का होता है? तो ध्यान रखना है, सबसे पहला फैक्ट तो इसी में है, मतलब क्वेश्चन में ही कि पर्यावरणीय कुज-, कुजनेट्स वक्र जो है, तो कुजनेट वर्क्स, वर्क्स क्या, सॉरी फिर से बोलता हूँ, कुजनेट वक्र, तो कुजनेट, कुजनेट्स वक्र जो है वो क्या बताता है? तो पर्यावरणीय क्षति एवं प्रति व्यक्ति जीडीपी के मध्य संबंध को दर्शाता है। जो relation between environment and per capita, sorry पर, हाँ, पर कैपिटा जीडीपी जो है उसमें रिलेशन कैसा है, ये कुजनेट्स वक्र ब-, बताता है। और दूस-, ये तो क्वेश्चन का एक फैक्ट हो गया। फिर ये पूछ रहा है कि कुजनेट्स वक्र का आकार किस प्रकार का होता है, तो यू तो होता है, एक यू होता है एबीसीडी में और उसी का उल्टा रूप होता है, तो उल्टा यू आकार होता है, तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एल्बिडो से संबंधित है? तो वापसी की शक्ति, विकल्प डी, इसमें यही आंसर हो जाएगा। मतलब ये हुआ कि प्रकाश आता है और वाइट रहता है इसलिए परावर्तित हो जाता है, सतह अगर वाइट हो तो। सबसे ज़्यादा एल्बिडो शायद बर्फ़ का होता है, बर्फ़ की चादर का। कुछ फैक्ट है, देख लेते हैं। किसी भी वस्तु की सतह पर पहुंचने वाले विकिरण यानी ऊर्जा के जितने भाग का वापस परावर्तन हो जाता है उसे एल्बिडो या प्रत्यावर्तिता कहते हैं। दूसरा पॉइंट, जमी हुई बर्फ का एल्बिडो उच्च होगा, जिसका अर्थ है वह सौर विकिरण को अंतरिक्ष में परावर्तित करती है। तो मैंने बताया सबसे ज़्यादा एल्बिडो बर्फ का ही होता है, जमी हुई बर्फ का। तीसरा, जबकि हरित क्षेत्रों जैसे वनों एवं मैदानों का एल्बिडो निम्न होगा, तो हरित क्षेत्र जो होंगे, हो, होगा उसका एल्बिडो न्यूनतम होता है। लास्ट पॉइंट, यह दो कारकों पर निर्भर करता है, सतह की प्रकृति तथा विकिरण का आपतन कोण। तो एल्बिडो का जो डिपेंडेंसी है ये दो पॉइंट पर है, पहला सतह की प्रकृति, नेचर ऑफ सरफेस कैसा है, एंड दूसरा विकिरण का आपतन कोण क्या है। नेक्स्ट, गहरी कार्बन वेधशाला यानी डीसीओ के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? तो दोनों सही है, पढ़ देता हूँ। यह वैश्विक अनुसंधान कार्यक्रम पृथ्वी पर कार्बन की भूमिका को आगे बढ़ाने के लिए है, गहरी कार्बन वेधशाला के बारे में बता रहा है। दूसरा, यह गहरी माइक्रोबियल पारिस्थितिकी तंत्र के क्षेत्रीय अवलोकन के लिए भी है, तो ये भी सही है। डी डी सी ओ का मतलब डीप कार्बन, वो ओ का मतलब यहाँ पर क्या है, वेधशाला कुछ होगा ऐसा करके, तो एक और दो दोनों सही था, इसलिए विकल्प सी सही आंसर हो गया। अच्छा, ओ का मतलब यहाँ पर ऑब्जर्वेटरी था, तो पढ़ देता हूँ फिर से। गहरी कार्बन वेधशाला यानी कि डीप कार्बन ऑब्जर्वेटरी डीसीओ, यह पृथ्वी में कार्बन की मात्रा, कार्बन का रूप, कार्बन की उत्पत्ति को समझने के लिए एक हजार से अधिक वैज्ञानिकों का दस वर्षीय वैश्विक सहयोग है एक तरीके से। अच्छा, गहरी कार्बन वेधशाला को लॉन्च करने के लिए प्रारंभिक वित्त पोषण के रूप में दस वर्षों के लिए अल्फ्रेड पी स्लोन फाउंडेशन द्वारा 50 मिलियन डॉलर की राशि प्रदान की गई है। तो अल्फ्रेड पी स्लोन फाउंडेशन, ये सब मैं इसलिए पढ़ दे रहा हूँ ना क्योंकि उन्नीस बीस का क्वेश्चन देखा गया है कि इक्कीस में आएगा, मतलब अनुमान तो ऐसे ही लगाया जा सकता है पिछले वर्षों को देख करके आएगा, इसलिए थोड़ा थोड़ा पढ़ दे रहा हूँ। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो कार्टेजेना प्रोटोकॉल बायोसेफ्टी से सुमेलित है, स्टॉकहोम सम्मेलन अनवरत जैविक प्रदूषण से सम्मिलित है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ये भी सुमेल है ओजोन परत से, जबकि क्योटो प्रो, प्रोटोकॉल का संबंध कार्बन उत्सर्जन में कमी से है, जल संरक्षण से नहीं। वही चीज़ यहाँ लिखा हुआ है, Kyoto protocol U N F triple C से जुड़ा एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है जो अंतर्राष्ट्रीय रूप से बाध्यकारी उत्सर्जन कटौती लक्ष्यों को पार्टियों हेतु प्रतिबद्ध करता है। तो ध्यान रखना है, क्योटो प्रोटोकॉल एक बाध्यकारी समझौता है। उसका उद्देश्य क्या है? स्थिरीकरण और ग्रीन हाउस गैस की सांद्रता के पुनर्निर्माण से जलवायु प्रणाली पर मानव जीवन के हानिकारक प्रभाव को रोकना, न कि जल संरक्षण करना। तो कुल मिलाकर के इसका क्या है, जलवायु परिवर्तन के संरक्षण से संबंधित है क्योटो प्रोटोकॉल, और ये बाध्यकारी है। नेक्स्ट, कथन और कारण है। तो कथन है, उष्णकटिबंधीय देशों में तितलियों की प्रजातियां सर्वाधिक संख्या में पाई जाती है, तो ये बिल्कुल सही है। कारण, तितलियां कम तापमान में नहीं रह सकती है, तो ये बात भी दोनों कथन कारण सही है, व्याख्या भी करता है। विकल्प ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, एक दृष्टि के टेस्ट करंट अफेयर में हमने पढ़ा था कि सबसे ज़्यादा तितलियाँ अभी पाई गई है तो कौन से देश में पाई गई? कोलंबिया में। ये मतलब दर्ज हुआ है आंकड़ा कि कोलंबिया देश में सबसे ज़्यादा तितलियों की संख्या है। नेक्स्ट, अच्छा थोड़ा सा व्याख्या पढ़ देते, दो तीन पॉइंट है। तितलियों की सर्वाधिक प्रजातियां उष्णकटिबंधीय देशों में पाए जाने का कारण तितलियों का अनियततापी यानी कि कोल्ड ब्लडेड होना है। दूसरा पॉइंट, यह अपने शरीर के तापमान को विनियमित करने में सक्षम नहीं होती है, यानी वो विनियमित नहीं कर पाती है अपने शरीर के तापमान। तीसरा, बहुत कम तापमान में उड़ान भरने में भी अक्षम होती है, जिस कारण इनकी मृत्यु हो जाती है। और लास्ट पॉइंट, इसलिए उष्ण एवं गर्म जलवायु वाला क्षेत्र तितलियों के रहने के लिए सर्वश्रेष्ठ स्थान माना जाता है, और शायद इसीलिए कोलंबिया में तितलियों की संख्या दुनिया में सबसे ज़्यादा पाई गई है। नेक्स्ट, पारिस्थितिकी तंत्र में एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में स्थानांतरण से ऊर्जा की मात्रा क्या होगी? घटेगी। पारितंत्र में अगर एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर में ऊर्जा जाएगा तो घट जाता है। विकल्प बी इसका सही आंसर है। कैसे? क्योंकि लिंडेमान का दस परसेंट का नियम तो आपको पता ही होगा। और पारितंत्र में ऊर्जा का, अच्छा ये ऊर्जा की जब हम बात कर रहे हैं तो थोड़ा देख लेते हैं। जैसे लिंडेमान के दस परसेंट का नियम यही होता है ना कि हर पोषण स्तर पर नब्बे परसेंट खर्च हो जाएगा और दस परसेंट ये आगे वाले को मिलेगा, अगले पोषण स्तर को मिलेगा। अच्छा, ऊर्जा में एक चीज़ ये भी होता है पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह एक दिशीय होता है, ऊर्जा का पिरामिड ऑलवेज सीधा होता है और प्रत्येक पोषण स्तर पर नब्बे प्रतिशत ऊर्जा खपत हो जाती है, उपभोग हो जाती है उसकी। तो ये बात अभी हमने देख लिया, चार पॉइंट हो गया इससे संबंधित। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा जैविक नाइट्रोजन निर्धारण से संबंधित है? तो नीला हरा शैवाल जो है ये जैविक नाइट्रोजन निर्धारण से संबंधित है, विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट, धुआं यानी कि स्मॉग आवश्यक रूप से वायुमंडल में निम्नलिखित की उपस्थिति के कारण होता है। तो नाइट्रोजन तथा सल्फर के ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण स्मॉग हो जाता है। और स्मॉग जो है ये सेकेंड प्रदूषक है, यानी कि द्वितीयक प्रदूषक के रूप में काउंट होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें दुर्लभ उपलब्धि के लिए वैश्विक 500 पुरस्कार दिया जाता है? तो दुर्लभ उपलब्धि के लिए पर्यावरण संरक्षण के लिए दिया जाता है वैश्विक 500 पुरस्कार, विकल्प बी इसका सही आंसर है। वही लिखा हुआ है यहाँ पर, वैश्विक 500 पुरस्कार द ग्लोबल 500 अवार्ड संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा पर्यावरण और मानवीय उपलब्धि को मान्यता देने और सम्मानित करने के लिए उन्नीस सौ सतासी में शुरू किया गया था। इस पुरस्कार से ऐसे व्यक्तियों और संगठनों को सम्मानित किया जाता है जिन्होंने सामाजिक, राजनीतिक और अन्य बाधाओं के बावजूद पर्यावरण के मुद्दों का मुकाबला किया है और पर्यावरण संरक्षण हेतु अपनी भूमिका अदा की है। नेक्स्ट, अच्छा ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र कौन सा है? पश्चिम घाट है, तो विकल्प सी इसका सही आंसर है। पिछले वर्ष का सीधे एकदम सेम क्वेश्चन को डाल दिया है। जैव विविधता शब्द सबसे पहले किसने दिया था? तो डब्ल्यू जी रोजन ने। कब? उन्नीस सौ पचासी में। तीन साल बाद उन्नीस सौ अठासी में हॉट स्पॉट शब्द का प्रयोग किया था सबसे पहले किसने? आ, क्या नाम था? नॉर्मन वायर, नॉर्मन मायर्स ने किया था। हाँ, अच्छा, बायोस्फीयर रिजर्व शब्द का एडवर्ड सुएस ने। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में सब भारत में, फिर से पढ़ता हूँ, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में सतत विकास लक्ष्यों के कार्यान्वयन के लिए एक नोडल संस्था है? तो नीति आयोग नोडल संस्था है। और ये अच्छा, जो सतत विकास लक्ष्य वो सत्रह है, लेकिन नीडी नीति आयोग जो है वो नीति आयोग जो एक तरीके से कंपटीशन कराता है राज्यों के बीच इस पर काम करने के लिए, तो सोलह पॉइंट पर ही कराता है, क्योंकि इसमें से सत्रह में से एक पॉइंट है अंतर्राष्ट्रीय संबंध, तो राज्यों का काम तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध बनाना है नहीं, तो भारत सरकार बनाती है, इसलिए सोलह पॉइंट पर ही काम करता है। सांख्यिकी एवं कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय को सतत विकास लक्ष्यों के राष्ट्रीय संकेतक विकसित करने हेतु वार्ताओं की अगुवाई का कार्य सौंपा गया है, लेकिन मुख्य रूप से देखता कौन है? नीति आयोग। तो 2019 का इतना ही है, समाप्त हो गया। अब एक वीडियो और आएगा 2020 का, तब तक के लिए थैंक यू. अब वीडियो शेयर जरूर कीजिए।